Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashishawasthi. जैसा आपको पता होगा टेन ए एम पे मैं एक important सीरीज लेके आता हूं जहां पर हम एमसीक्यू क्वेश्चन डिस्कस करते हैं पर्टिकुलर सब्जेक्ट के। ओके, तो आज हमारा जो सब्जेक्ट का डिस्कशन होने वाला है that is regarding economics. Okay, so economics के रिगार्डिंग मैं एमसीक्यू क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं। याद रखिएगा ये लेक्चर नंबर 52 है, इसका मतलब ऑलरेडी 51 लेक्चर आ चुके हैं डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट के। तो आप एक बार हमारी Playlist फ्री ऑफ कॉस्ट है, पीडीएफ भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आकर आप हमारा लिंक देख सकते हैं जहां पर आपको प्रीवियस लेक्चर्स मिल जाएंगे। उन लेक्चर्स को भी देखिए। अगर आप एग्जाम के लिए सीरियस हैं तो क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर हेल्प करेंगे। और विश्वास नहीं होता तो इस, इस सीरीज को ही आप एंड तक देखिए, आपको पता चल जाएगा why the questions are very important. Okay, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आपको इकोनॉमिक्स का एक डिटेल कोर्स अगर आपको पढ़ना है, पूरी इकोनॉमिक्स डील करनी है, तो आप हमारे वीडियो लेक्चर सीरीज देख सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा एप्लीकेशन जो है Dewashish classes डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ऐप में ऐप का लिंक दिया हुआ है, एंड्रॉइड में भी अवेलेबल है, आईफोन में भी अवेलेबल है। आप डाउनलोड करें ऐप को, लिंक मेंशन है, प्रोसीजर भी मेंशन है, डाउनलोड कर लें, जहां पर आपको इकोनॉमिक्स की क्लासेस, अगर आप सिर्फ इकोनॉमिक्स की क्लासेस देखना चाहते हैं तो पीडीएफ के साथ आपको इकोनॉमिक्स क्लासेस मिल जाएंगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन जो कि हमेशा डिफिकल्ट माने जाते हैं। Let's start. Okay, तो पहला क्वेश्चन है, मेरा पहला क्वेश्चन थोड़ा सा ईजी है, इन्फ्लेशन के रिगार्डिंग क्वेश्चन है। मैंने पूछा heavy price rise, price rise बहुत ज्यादा हुआ है, in which of the following categories would increase wholesale price index inflation the most. कहने का मतलब आपको पता होगा इन्फ्लेशन दो टाइप से मेजर करते हैं, W, wholesale price index and consumer price index. तो बोला गया है कि कौन सी क्वांटिटी में बहुत ज्यादा प्राइस राइज होगा तो डब्ल्यूटीआई में शो हो जाएगा। मतलब डब्ल्यूपीआई में मैंने आपको बताया हुआ है डब्ल्यूपीआई और सीपीआई में क्या डिफरेंस होता है, तो किस में ज्यादा इंक्रीज होगा तो डब्ल्यूपीआई में ज्यादा शो होगा। मतलब उसमें अगर थोड़ा सा भी ज्यादा चेंजेस आए तो डब्ल्यूपीआई इंक्रीज कर जाएगा, आपका जो डब्ल्यूपीआई मेजर करने का इन्फ्लेशन है उसमें ज्यादा इंक्रीज होगा। ऑप्शन है food articles, fuel, manufactured product या मिनरल। तो ये मैंने पढ़ाया हुआ है, याद रखिएगा। अगर सीपीआई होता तो याद रखिएगा फूड आर्टिकल्स में अगर प्राइस इंक्रीज होगा, जिसको हम प्राइमरी आर्टिकल्स कह सकते हैं, तो फिर वहां पर शो ज्यादा होता। बट ये डब्ल्यूपीआई का पूछा गया है तो यार कि 65% वेटेज, अगर मैं डब्ल्यूपीआई का इंडेक्स अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो 65% वेटेज है मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट की। तो याद रखिएगा मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स में अगर प्राइस इंक्रीज होता है तो डब्ल्यूपीआई में भी प्राइस आपको इंक्रीज दिखेगा, रिमेंबर। तो करेक्ट आंसर यहाँ ऑप्शन नंबर सी है। मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ, देखिए मैंने यहाँ पर डायग्राम भी बना दिया है। सबसे ज्यादा डब्ल्यूपीआई में अगर हम बात करें वेट के हिसाब से तो मैन्युफैक्चर्ड का है, उसके बाद प्राइमरी है, उसके बाद फ्यूल है, रिमेंबर। तो करेक्ट आंसर मैन्युफैक्चर्ड है अराउंड 65%। ये याद रखिएगा, ये ऑलरेडी UPSC में प्रीलिम्स में भी आ चुका है, Assistant Commandant में भी क्वेश्चन आ चुका है। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन लेते हैं। स्टैगफ्लेशन की बात करते हैं। ये भी बड़ा important टर्म है, मैंने अपने इकोनॉमिक्स सीरीज में कराया हुआ what is stagflation. Okay, अब मैं अभी स्टैगफ्लेशन करा नहीं रहा हूं, क्वेश्चन मैंने यहां पर पूछा है इकोनॉमी में स्टैगफ्लेशन आने की वजह से क्या होगा, इन्फ्लेशन होगा, अनएम्प्लॉयमेंट लो हो जाएगी, इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ जाएगी। आपको बताना which among the following statement is correct. Remember statement पढ़िए, बहुत आसान है, अगर नहीं भी पता होगा। स्टैगफ्लेशन एक नेगेटिव वर्ड है, बस मैं आपको इतनी हिंट दे रहा हूं, आप करेक्ट आंसर मार्क कर सकते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट कम हो जाएगी, ऐसा नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट एक्चुअली बढ़ जाती है, तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है। इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ जाएगी, नहीं ऐसा नहीं होता, इकोनॉमिक ग्रोथ घट जाएगी, रिमेंबर डिक्रीज हो जाएगी, ये भी स्टेटमेंट गलत है। स्टैगफ्लेशन में इन्फ्लेशन, यस इन्फ्लेशन होता है, रिमेंबर। सो करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएगा दैट इज वन ओनली। बड़ा ही इजी क्वेश्चन था, बट देखिए स्टेटमेंट दे देते हैं तो थोड़ा हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो स्टेटमेंट को आराम से पढ़िए, आपको ईजी लगेगा। ओके, डिस्क्रिप्शन मैंने यहां पर मेंशन कर रखा है, स्टैगफ्लेशन के बारे में आप पढ़ सकते हैं, रिमेंबर। तो करेक्ट आंसर जो है that is option number A, only one is correct. Okay, third question में आते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को भी ध्यान से देखिएगा। मैंने पूछा है डिमांड पुल इन्फ्लेशन क्या होता है। देखिए मैंने पढ़ाया हुआ दो टाइप से इन्फ्लेशन होते हैं, एक होता है डिमांड पुल इन्फ्लेशन, एक होता है कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, याद रखिएगा। तो डिमांड पुल, याद रखिए जब डिमांड बढ़ती है उसकी वजह से इन्फ्लेशन आ रहा है, मतलब लोगों की डिमांड ज्यादा हो गई है उसकी वजह से इन्फ्लेशन आ रहा है, उसे डिमांड पुल इन्फ्लेशन कहते हैं। कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन तब कहते हैं जब सप्लाई जो है वो डिक्रीज हो जाती है, याद रखिएगा, तो उसकी वजह से अगर सप्लाई अगर डिक्रीज हो गई, रिमेंबर, ठीक है, तो क्या होगा, प्राइस बढ़ जाएगा, उसको कहते हैं कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। तो ये दोनों का मैंने डिफरेंस जो है ऑलरेडी पढ़ा रखा है मेरे इन्फ्लेशन टॉपिक में। मैंने पूछा यहाँ पर डिमांड पुल इन्फ्लेशन क्या क्या है, मतलब किससे डिमांड बढ़ रही है। आप ये सोचिए पॉपुलेशन ज्यादा डिमांड क्यों करेगी। ऑप्शंस आपके सामने दिए, आप करेक्ट आंसर मार्क कर सकते हैं। क्या अगर बैंक लोन का इंटरेस्ट रेट कम हो जाएगा तो डिमांड बढ़ेगी? बिल्कुल बढ़ेगी। अगर लोन सस्ता हो जाएगा लोग ज्यादा डिमांड करेंगे, ठीक है, पहला रीजन सही है। सब्सिडी अगर इंक्रीज हो जाए, बिल्कुल अगर सब्सिडी इंक्रीज हो जाएगी तो सस्ते प्रोडक्ट मिलेंगे, तो ऑफकोर्स लोगों की डिमांड और ज्यादा बढ़ जाएगी क्योंकि सब्सिडी मिल रही है, प्रोडक्शन सस्ते हो रहे हैं, बिल्कुल सही है। थर्ड स्टेटमेंट है increase in the cost of raw material. अगर आपने रॉ मटेरियल का कॉस्ट बढ़ा दिया तो लॉजिकल है प्रोडक्ट भी महंगा हो जाएगा कि नहीं, क्योंकि जब रॉ मटेरियल ही महंगा है तो प्रोडक्ट महंगा हो गया, रिमेंबर। तो अगर प्रोडक्ट महंगा हो गया है रिमेंबर, तो ये इससे डिमांड का कोई फर्क नहीं, याद रखिएगा ये जो फैक्टर है ये है आपका कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन का फैक्टर। ऑफकोर्स इन्फ्लेशन आएगी, याद रखिएगा। अगर आपने cost of the raw material बढ़ा दिया द रिमेंबर, तो आपका अगर प्रोडक्ट क्या हो गया है, महंगा हो गया है, ऑटोमेटिकली प्रोडक्ट को आपने महंगा कर दिया, याद रखिएगा। तो उसकी सप्लाई जो होगी वो आपको ये ध्यान रखना होगा, वो उतनी नहीं होगी जितनी होनी चाहिए क्योंकि महंगा प्रोडक्ट है, रिमेंबर, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है कि इसमें क्या होगी, ऑफकोर्स जब महंगा प्रोडक्ट हो जाएगा तो डिमांड तो ऑटोमेटिकली लॉजिकली महंगे प्रोडक्ट की डिमांड इतनी होगी क्योंकि प्रोडक्ट पहले दस रुपए का था, अब रॉ मटेरियल लगने की वजह से बीस रुपए का हो गया, लेटर सपोज उसको रॉ मटेरियल बढ़ गया है। तो याद रखिएगा ये सप्लाई साइड का इशू है। किस साइड का इशू है? सप्लाई, क्योंकि डिमांड यहां नहीं बढ़ रही है, डिमांड यहाँ पर एक्चुअली घट गई, आप देखेंगे तो यहां पर आपने कॉस्ट बढ़ा दिया है। हाँ, अगर डिमांड बढ़ रही होती रिमेंबर और उसकी वजह से इन्फ्लेशन होता है कि ज्यादा डिमांड हो रही है, है ना, प्रोडक्ट कम बचा हुआ है, तो हम कहते हैं डिमांड पुल इन्फ्लेशन, रिमेंबर। तो यहाँ डिमांड कहाँ बढ़ रही है, आपने रॉ मटेरियल का कॉस्ट बढ़ा दिया रिमेंबर, तो डिमांड तो एक्चुअली घट रही है, बढ़ नहीं रही है। डिमांड बढ़ने की वजह से होता है तो हम कहते हैं डिमांड पुश पुल इन्फ्लेशन। और अगर सप्लाई, याद रखिए सप्लाई साइड से दिक्कत आ रही है या आपने उस प्रोडक्ट का कॉस्ट बढ़ा दिया है, रिमेंबर, ठीक है, जिससे आप डिमांड को ऑटोमेटिकली रिड्यूस कर दिया आपने क्योंकि कॉस्ट महँगा कर दिया, तो उसको कहते हैं हम that is cost push inflation. Remember cost बढ़ा दिया आपने प्रोडक्ट का, रिमेंबर, तो यहाँ कॉस्ट बढ़ गया क्योंकि आपने रॉ मटेरियल का कॉस्ट बढ़ा दिया, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए वन एंड टू। तो मैंने डिटेल में डिस्कस किया क्योंकि स्टेटमेंट थोड़ा इस तरह दिया हुआ था, डिटेल यहाँ लिखा, देखिए मैं लिखा भी है, इसको हम क्या कहते हैं, यहाँ पे आपने कॉस्ट बढ़ा दिया उसका, याद रखिएगा कॉस्ट बढ़ना या सप्लाई साइड, याद रखिएगा दो कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन दो साइड से कह सकते हैं, या तो आपने उस प्रोडक्ट का कॉस्ट बढ़ा दिया, रिमेंबर जैसे अभी आपने देखा रॉ मटेरियल बढ़ा दिया, या तो आपने क्या किया है उस प्रोडक्ट की सप्लाई ही मार्केट में क्या कर दी है, ज्यादा कर दी है, रिमेंबर सप्लाई ज्यादा हो जाएगी तो रिमेंबर है इन्फ्लेशन आएगा, मतलब सॉरी सप्लाई ज्यादा नहीं करेंगे यहां पर, कॉस्ट जो है वो आपने बढ़ा दिया, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये आपका याद रखना, और सप्लाई जो है वो कम कर दी है, ये दोनों चीज याद रखनी है, सप्लाई रिड्यूस कर दी है या कॉस्ट बढ़ा दिया है, तो इसको हम कहते हैं that is cost push inflation. Remember supply कम हो जाएगी, ये भी देखिए सप्लाई कम हो जाएगी तो लॉजिकल है, लोगों को जब प्रोडक्ट ही इतना कम रहेगा तो लोग ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगे, चाहिए होगा, मतलब उसका कॉस्ट बढ़ा देंगे, कमी है, जैसे दो ही प्रोडक्ट अवेलेबल है, दस चाहिए थे तो लॉजिकल उसका प्राइस बढ़ जाएगा। रिमेंबर सप्लाई कैसे कम हो सकती है, let us suppose mountain areas में आपको कोई चीज़ पहुंचानी है तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत ज़्यादा होगा, तो इतना ईजिली प्रोडक्ट वहां नहीं पहुंच रहा है तो सप्लाई वहां पर कम हो जाएगी, रोड नहीं है प्रॉपर, इन सब की वजह से सप्लाई देखी जाती कम हो जाती है कभी कभी, ठीक है। तो आप बेसिक अभी याद रखिए यहाँ cost of the raw material बढ़ा है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, क्योंकि कॉस्ट आपने प्रोडक्ट का बढ़ा दिया, रिमेंबर, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन में आते हैं। Which of the following authorities is responsible for the management of Foreign Exchange Management Act 1999? बहुत important है, इससे पहले ये फेमा है, इससे पहले इसको फेरा कहा जाता है, foreign exchange regulation act. Remember, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट जो था वो किस ईयर में आया, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अब इसको रिप्लेस कर लिया गया है फेरा से, अब ये फेमा हो गया है, रेगुलेशन की जगह मैनेजमेंट हो गया है। तो मैंने पूछा है कौन सी बॉडी इसको रेगुलेट करती है इस एक्ट को, रिमेंबर ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, नहीं पता तो कोई बात नहीं, पढ़ लीजिएगा, एक्ट बड़ा important, इसको रेगुलेट कर रही Reserve Bank of India, that is RBI, remember. तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है। आप इस फेरा और फेमा के बारे में मेरे इकोनॉमिक सीरीज देखेंगे तो मैंने वहां डिटेल बढ़ाया, what is the description difference between FERA and FEMA, remember. तो यहाँ पे जो correct answer that is Reserve Bank of India, okay. तो आप देख रहे हैं इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन थोड़े टिपिकल है, ठीक है, थोड़े डिफिकल्ट भी होते हैं, मैं मानता हूँ, उसके लिए आप हमारी इकोनॉमिक सीरीज ज्वाइन करिए। और अगर आप UPSC में CAPF का एग्जाम देने वाले हैं Assistant Commandant, तो हमारे एप्लीकेशन को जरूर विजिट करें, आपको यहाँ पर इसके कोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे, ओके। चलिए इकोनॉमिक्स का next question, Reserve Bank of India जो है उसका मैंडेट किस चीज की रेगुलेशन के लिए नहीं है, रिमेंबर। ऑप्शन है agriculture produce market, foreign exchange market, money market या गवर्नमेंट सिक्योरिटी मार्केट, ठीक है। अभी न्यूज में भी था, आपने सुना होगा एपी मन, एपीएमसी मंडी, agriculture produce marketing committee, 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 market committee, इस पे आरबीआई का कोई रोल नहीं है, याद रखिएगा, आरबीआई के इस पे कोई मैंडेट नहीं है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट, याद रखिएगा इसमें आरबीआई का रोल नहीं होता, उसको रेगुलेट नहीं करती, ये एपीएमसी लिख दिया है मैंने। करेक्ट आंसर याद है, बीसीडी को रेगुलेट करी, ए को रेगुलेट नहीं करती, रिमेंबर। तो करेक्ट आंसर यहां पे ए हो जाता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स डायरेक्ट पूछ लिया फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट, ये भी बड़ी important रिपोर्ट है। मैंने सीधे आपसे पूछ लिया फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट है वो कौन पब्लिश करता है। ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, कौन पब्लिश करता है, बड़ी important रिपोर्ट है, याद है। Correct answer again Reserve Bank of India जो है इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए अभी जो गवर्नर है शशिकांत दास, वो कौन से नंबर के गवर्नर है, याद रखिए कौन से नंबर के गवर्नर है, ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी फोर्थ, जो भी नंबर, नंबर के गवर्नर वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे। ओके, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर डी है, that is Reserve Bank of India. Question number eight, ये भी important है। मैंने पूछा इनमें से कौन सा टैक्स डायरेक्ट टैक्स है। ओके, अब दो टाइप के टैक्स पढ़ेंगे, डायरेक्ट और indirect tax, goods and service tax, GST, capital gain tax, MAT, minimum alternate tax. कुछ लोगों ने तो सीधे बता दिया उससे जीएसटी जो है वो तो इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, तो वन को कट कर दिया आपने। अभी भी आपके पास ऑप्शन बच रहे हैं टू और three. Capital gain tax is a direct tax, नहीं पता नोट डाउन करिए, मैंने कैपिटल गेन टैक्स पढ़ाया हुआ है, what is this capital gain tax. M MAT भी एक, अ, डायरेक्ट टैक्स है, तो correct answer two and three, that is option number D. याद रखिए आपको पता होना चाहिए, मैंने डिफिकल्ट टैक्स पूछे हैं, ठीक है। और मैं आपको ये भी बता दूं, एक फैक्ट बता दूं, इसको आप याद कर लीजिएगा, सबसे ज्यादा टैक्स कलेक्शन सरकार का डायरेक्ट टैक्स से होता है कि इनडायरेक्ट टैक्स से, तो याद रखना करेक्ट आंसर है डायरेक्ट टैक्स से सरकार का ज्यादा टैक्स कलेक्शन होता है, ठीक है। पहला पॉइंट ये। दूसरा पॉइंट याद रखिए, सबसे ज्यादा टैक्स सरकार को किससे मिलता है, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट? डायरेक्ट मैंने बता दिया, और डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तो दोनों का ऐड सबसे ज्यादा कलेक्ट किससे करती है सरकार, जीएसटी जो अमाउंट है, जो इनडायरेक्ट टैक्स है, सबसे ज्यादा जीएसटी से आता है, रिमेंबर, ठीक है। मगर बाकी टैक्स अगर देखूं सबसे ज्यादा जीएसटी से आता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। ये लेटेस्ट डाटा मैं आपको बता रहा हूं। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है is option number D. Okay, question number eight, ये भी बहुत important अथॉरिटी है, नेशनल एंटी, अ, प्रॉफिटरिंग अथॉरिटी, याद रखिएगा एन डबल ए। ओके, मैंने पूछा है ये जो है ये किसके अंदर बनाई गई है, ठीक है, बड़ी important अथॉरिटी है, इसके बारे में आप डिटेल देख सकते हैं, ठीक है। अ, ये अथॉरिटी कहाँ पर मेंशन, इसके बारे में सब कुछ आप पढ़ सकते हैं। पहले तो आप मुझे इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। कंपनीज एक्ट में मेंशन है, ठीक है, constitutional amendment act hundred and, uh, third, uh, eighteenth constitutional amendment act में मेंशन है, रेजोल्यूशन ऑफ कैबिनेट में है, central goods and service tax act 2017 में है। बड़ी important अथॉरिटी है, कहने जी किसी ने जीएसटी पढ़ा होगा, इस अथॉरिटी के बारे में पढ़ा होगा, मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है। Correct answer option number A है, central goods and service tax act 2017 के अंदर ये अथॉरिटी बनाई गई है। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है किसके अंदर ये अथॉरिटी कॉन्स्टिट्यूट की गई है। ओके, अब मैं आपको बता रहा हूं, एक आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं, जीएसटी काउंसिल, ठीक है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है कि स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। GST council, GST council is a statutory और अ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे। ओके, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए है, देखिए मेंशन भी है, सेक्शन 171 में मेंशन है। ओके, अब कुछ Current अफेयर के क्वेश्चन ले लेते हैं। अभी रिसेंटली एक टाइगर रिजर्व न्यूज में आ गया, that is Buxa tiger reserve. Okay, पहला स्टेटमेंट है बक्सा टाइगर रिजर्व जो है वो वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है। सेकंड स्टेटमेंट है जो बक्सा टाइगर रिजर्व है ये हाई टाइगर डेंसिटी के लिए फेमस है, मतलब बहुत सारे टाइगर्स हैं यहाँ पर। आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ओके, जिसको नहीं पता बक्सा टाइगर रिजर्व के बारे में, yes it is located in West Bengal. West Bengal बड़ा फेमस है, आई थिंक आप वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते होंगे, टाइगर रिजर्व के बारे में भी सुना होगा। सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, इसीलिए न्यूज में आया। रिमेंबर यहाँ पे टाइगर डेंसिटी इतनी है, अभी तो बहुत सालों बाद देखा गया है टाइगर देखा गया है, रिमेंबर, ठीक है। तो इतनी टाइगर डेंसिटी यहाँ नहीं है, रिमेंबर। तो करेक्ट आंसर है वन ओनली, ठीक है। और न्यूज में क्या था वो स्टेटमेंट बता देता हूँ। Increase in the forest density and big cat prey base specially deer has attracted Royal Bengal tiger, first such sighting in 23 years. आप देख रहे हैं बहुत सालों बाद वहां टाइगर दिखा है, तो ऐसा नहीं कि डेंसिटी बहुत ज्यादा है, रिमेंबर, ठीक है। तो ये अभी न्यूज में था, ठीक है, जिसकी वजह से मैंने क्वेश्चन फ्रेम किया, ओके। और लास्ट अभी रिसेंटली एक वेटलैंड है, उसको रामसर वेटलैंड के अंदर, रामसर कन्वेंशन के अंदर इंक्लूड कर दिया गया है, जिसका नाम है हैदरपुर वेटलैंड, याद रखिएगा, जो कि अब रामसर के अंदर रामसर साइट रिकॉग्नाइज हो गई है अभी रिसेंटली। तो आपको बताना है किस state में है, ठीक है। ऑप्शन है उड़ीसा, केरल, बिहार एंड यूपी। तो Current Affairs में अपडेट नहीं किया आपने तो याद रखिए Haiderpur, correct answer option number D, Uttar Pradesh, जहां भी इलेक्शंस भी होने वाले हैं। तो याद रखिए हैदरपुर में अगर हम बात करें तो ये लोकेटेड है आपका, अगर आपको आइडिया होगा, आप होंगे बिजनौर साइड से, दैट इज वेस्टर्न यूपी में है, वहां पर ये अभी रिसेंटली इसको रामसर साइट का डिक्लेरेशन के थ्रू रामसर साइट बन गई है, ओके। तो बहुत बड़ा important है, रिसेंटली ऐड हुई है, तो याद करके रखिए जो अभी रिसेंटली ऐड हुई है, ओके। तो यहाँ हमने टेन क्वेश्चंस करा दिए, ठीक है। मैं आपको फिर से बता दूं, हमारे बहुत सारे कोर्सेज है, UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो आप, आप प्रॉपर गाइडेंस चाहते हो सर किस तरह प्रिपरेशन करें, इकोनॉमिक्स हमको डिफिकल्ट लगती है, कैसे पढ़ें, एक बार बेसिक कंप्लीट करें, तो एक बार आप हमसे जरूर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, नंबर यहाँ मेंशन है। अगर आप CDS की प्रिपरेशन करें तो CDS के लिए भी आप हमसे इन्फॉर्म हो सकते हैं। याद रखिए UPSC के कोर्सेज कोई भी हो, एक बार ऐप को जरूर डाउनलोड करें, dewashish classes डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आपको वहां पर बहुत कुछ हेल्प मिलेगी, याद रखिएगा। यहाँ पर क्वेश्चन हमारे इकोनॉमिक्स से थोड़े डिफिकल्ट होते हैं, अंडरस्टैंडिंग भी डिफिकल्ट होती है, बट स्टिल यहाँ पर मैंने क्वेश्चंस कराए, आई होप आपको समझ में आए होंगे। नहीं भी आए तो याद रखिएगा आप एक बार कंप्लीट कोर्स देखेंगे तो आपको ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। कोई डाउट क्वेरी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, जो मैंने आपसे क्वेश्चंस पूछे उनको जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ओके। फर्स्ट टाइम चैनल में आए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं, और क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे, आपको कुछ सीखने को मिला है आज, कुछ सीखा है, कॉन्सेप्ट सीखा है, तो ज़रूर वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएं। Thank you.